स्वामी विवे कानंद ने एक बार कहा था कि अपने जीवन का एक लक्ष निर्धारित करो अपने पूरे शरीर को उसे एक लक्ष से भर दो और हर दूसरे विचार को अपनी जिन्दगी से निकाल दो यही सफल होने का मूल मंत्र है हमेंसे कई लोग डोक्टर एपी जब्दूल कलाम साब को इंस्पिरेशन मानते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि उनकी इंस्पिरेशन कोन है स्वामी विवे कानंद और सिर्फ यही नहीं बलकि निकोला टेसला सुभाष चंद्र बोस, लाल बादो शास्त्री और भी कई सारे से लीजेंड से जिनकी इंस्पिरेशन स्वामी विवे कानंद है आज हम स्वामी जी के जीवन की तीन कहाने डिसकस करेंगे और जीवन की बहुत बड़ी सीके इन तीनों कहानियों में पहली कहानी एक बार स्वामी जी को नदी पार करना था और वो नदी के पास में खड़े थे तभी एक सादू ने आकर उनसे पूछा क्या आप ही स्वामी विवे कानंद हो स्वामी जी ने जवाब दिया कि जी हाँ मैं ही स्वामी विवे कानंद हो तबी सादू ने पूचा कि स्वामी जी आप यहाँ पर क्या कर रहे हो स्वामी जी ने कहा कि मुझे नदी पार करना है और मैं नाव का इंतजार कर रहा हूँ तबी सादू ने कहा कि तुम इतने बड़े इंसान हो कई सारे लोग तुम्हें अपनी प्रेणा का इस्तरोत मानते हैं और तुम्हें एक नदी पार नहीं कर सकते देखो मैं तुम्हें नदी पार करके बताता हूँ तब यूँ साधू ने पानी पर चल करके उस नदी को पार किया और फिर से पानी पर चल करके स्वामी जी के पास लोट कर आए और बोले कि देखो मेरे पास इतनी शक्तिया मेरे पास इतना टैलेंट है मेरे पास इतना ग्यान है उसके बावजूद भी मुझे कोई नहीं जानता और तुम्हारे पास कोई ग्यान नहीं कोई शक्तिया नहीं उसके बावजूद भी तुम्हें सब जानते हैं तभी स्वामी जी मुस्कुर आये और सादू से कुछा कि तुम्हें ये विद्या सिखने में कितना टाइम लगा सादू ने कहा कि 15 साल इतने में स्वामी जी की नाव आ गई और स्वामी जी ने सादू को नाव में बेठाया और वहाँ से चल दिये दोनों ने नाव में बेठकर नदी पार की और पार करने के बाद स्वामी जी ने अपनी जेब से और तुम्हें कोई नहीं जानता। और स्वामी जी ने सादू से कहा कि तुम्हारी तर कई सारे लोग ऐसी चीज़ों में अपने दिन, हफ्ते, महीने, साल लगा देते हैं जिनका उनकी जिन्दगी में कोई मतलब नहीं निकलता। इसलिए अपने टाइम को ऐसी जगह पर लगाओ जहाँ पर उसका एक्च्छल में कोई सेंस निकले। क्योंकि टाइम से बढ़कर इस दुन्या में कोई भी इंपोर्टेंट चीज नहीं है। अगर समय बर्बाद तो जिन्दगी बर्बाद। दूसरी कहानी, एक बर स्वामी जी एक ब्रिस पर चल रहे थे। तभी वहाँ पर कुछ बंदर उनके पीछे पर जाते हैं। कोई बंदर उनके पर लपक रहा, कोई उनका प्रसाचेने की कोशिश कर रहा और स्वामी जी उन बंदरों से पीछे चोड़ाने के लिए वहाँ से भागने लगे। इन से डरेंगे, यह हमें उतना ही ज़्यादा डराएंगे। इसलिए नेगेटिव थोट्स और डर से डरो मत, बल्कि उनका सामना करो। इनसे तुम जितना ज़्यादा डरोगे, यह तुमें उतना ही ज़्यादा डराएंगे। और अगर तुम इनका सामना करते हो, तो को सुनना जाते हैं तो कुक्कु एफेम पर उनकी बायोग्राफी डली हुई है आप जाकर सुन सकते हैं और फिर टोटल कोस्ट होती ही 319 रुपे और ये लेस देन 1 रुपीस पर डे से भी कम है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप जाकर एक बार चेक आउट जरूर करें तीसरी कहानी एक बार स्वामेजी उनके गुरू श्री रामकृष्ण परमंसर के साथ कहीं जा रहे थे तब रामकृष्ण जी बोले कि अगर तुमारे पास उनकी कोई तस्वीर नहीं है तो फिर तुम उनकी मूर्ति केसे बना सकते हो तब ही उस मूर्तिकार ने जवाब दिया कि भले ही मेरे पास उनकी कोई तस्वीर नहीं है लेकिन मेरे दिमाग में उनकी सपष्ट तस्वीर चपी हुई है और कुछी देर भाद उस मुर्ति कान ने राजा की सुन्दर मुर्ति बनाई भी और स्वामी जी ये सारा दर्श्य अपनी आखों से साफ देख रहे थे और तभी उन्हें कुछ सवालों को जवाब मिल गया कि अगर कोई भी इंसान अपनी जिन्दगी में कुछ भी पाना चाहता है तो उस मुकाम की या फिर उस चीज की तस्वीर उसके माइड में एकदम क्लियर होना चाहिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको इतीनों कहानियां पसंद करें मैं मिलता हूं अपस अगले वीडियो में जै हिन जै भारत